हेलो, मैं आशीष तिवारी स्वागत करते हैं एक बार फिर से आपके यूट्यूब चैनल SSC mint पे। इस चैनल पे गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड हर एक अपडेट आपको विद इन मिनट दी जाती है, सबसे तेज अपडेट दी जाती है। आप वीडियो सेक्शन में देख के चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मैंने कल आपको बता दिया था कि आपका एमटीएस का नोटिफिकेशन आज रात तक आ जाएगा, ठीक है। रात ग्यारह बज गया था तो मैंने इसीलिए आपको वीडियो नहीं डाला और सोचा सुबह आपको चीज़ें क्लियर कर देता हूँ। बहुत सारे लोगों की चीज़ें पता ही चल चुकी होंगी, तो आपको मैं इंपॉर्टेंट पॉइंट बता देता हूँ क्या ज़रूरी है। सबसे पहले कि 18 तारीख से कल से फॉर्म स्टार्ट हो चुका है और सत्रह दो यानी सत्रह फरवरी तक फॉर्म भरे जाएंगे। करेक्शन का डेट है तेईस फरवरी और चौबीस फरवरी, ठीक है। और एग्ज़ाम होगा वो अप्रैल दो हज़ार तेईस में होगा। आगे चलते हैं, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वही बात करेंगे। वैकेंसी की बात करेंगे तो वैकेंसी दस हज़ार आठ सौ अस्सी और पाँच सौ ये यानी ग्यारह हज़ार चार सौ के अराउंड में वैकेंसी रिपोर्ट की गई है, जो एक अच्छी वैकेंसी है, ठीक है, ठीक है, इसमें कोई कमी नहीं है, वैकेंसी अच्छी वैकेंसी है। जो आपका एज काउंट होगा एक एक दो हज़ार तेईस से होगा, अठारह से पच्चीस साल रहेगा। एमटीएस और हवलदार के कुछ डिपार्टमेंट के हवलदार के लिए और हवलदार और कुछ डिपार्टमेंट एमटीएस के लिए अठारह सत्ताईस साल रहेगा, जो यहाँ पे दिया गया है। रिलैक्सेशन जो मिलता है वो आपको मिलता रहेगा। आगे चलते हैं, इसेंशियल क्वालिफिकेशन जो आपका रहेगा वो सत्रह दो दो हज़ार तेईस जो फॉर्म की लास्ट डेट है उसी के अकॉर्डिंग आपकी ली जाएगी। आपको सौ रुपया फ़ी देना पड़ेगा, ये भी चीज़ें क्लियर हो गई हैं। और भी क्या कुछ चीज़ें हैं, एक सबसे मेन चीज़ है एग्जामिनेशन में पैटर्न में चेंज हुआ है। क्या कुछ चीज़ें हुआ है, दो पार्ट में पेपर होगा, session one and session two. एक ही दिन होगा, पैंतालीस पैंतालीस मिनट के दो सेशन रहेंगे। पहले सेशन में आपका मैथ्स और रीजनिंग पूछा जाएगा। नंबर मैंने आपको बताया था कि इस पैटर्न में चेंज होगा और हो भी गया। मेरा अनुमान था बीस बीस क्वेश्चंस रहेंगे, लेकिन यहाँ पे बीस बीस और पच्चीस पच्चीस कर दिया गया। तो मैथ्स और रीजनिंग फर्स्ट पेपर रहेगा। मैथ्स और रीजनिंग में साठ क्वेश्चन, साठ नंबर के, साठ साठ यानी एक सौ बीस नंबर के, इसमें माइनस मार्किंग नहीं होगी, ये मैं बता दूं। दूसरा सेक्शन है जीके और इंग्लिश का, पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन यानी पचहत्तर पचहत्तर नंबर के, यानी डेढ़ सौ नंबर जो आपकी मेरिट बनेगी इन्हीं डेढ़ सौ नंबर पे बनेगी आपकी मेरिट। इन्हीं डेढ़ सौ नंबर पे जो कट ऑफ होगा वो डिसाइडेड रहेगा। पहली चीज़ इसमें माइनस मार्किंग रहेगी वन थर्ड की, तीन नंबर का एक क्वेश्चन है तो एक नंबर आपका माइनस मार्किंग रहेगा। और भी चीज़ें जो इंपॉर्टेंट है, फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट, वॉकिंग रहेगा सोलह सौ मीटर का ये पंद्रह मिनट में, ठीक है। और फीमेल के लिए एक किलोमीटर बीस मिनट में, जो भी बिल्कुल ईजी है, मेनली सारे लोग क्वालिफाई कर जाएंगे। ये जो सेक्शन है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यही जो आपके सिलेक्शन के लिए वहाँ पे जिम्मेदार होंगी और इसी के आधार पे कट ऑफ जो है डिसाइडेड होगा, ठीक है। आगे चलते हैं, आपको स्टैटिक जीके की कराई भी जा रही है, वो आप देख सकते हैं चैनल पे, दो वीडियो अपलोड भी हो चुकी हैं। बाकी इसमें और भी कोई चीज़ें खास मायने की आपके नहीं है। ये जो, जो कैटेगरी वाइज क्वालिफिकेशन रहता है वो इससे कोई मतलब नहीं रहता। इन पंद्रह लैंग्वेज में आपका पेपर होगा, जिस एग्ज़ाम जिस लेवल चाहे आप दे सकते हैं। ये आपका कोड है, जो भी डिपार्टमेंट है उसके रिलेटेड कोड है। और ये जो आपकी हवलदार की वैकेंसी है पाँच सौ उनतीस और दस हज़ार आठ सौ करीब में वो आपकी एमटीएस की वैकेंसी है।
और इसका एग्जाम डेट जो है वो अप्रैल में होगा। तो ये बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है। और सबसे बड़ी चीज़ की इसमें जो डिसाइडिंग फैक्टर अब हो चुका है, बस मैथ्स और रीजनिंग के, मैथ्स और जीके के, मैथ्स और जीके का कोई रोल नहीं है। इंग्लिश और जीके, मैथ्स और थोड़ा आवाज़ इधर उधर, मैथ्स और रीजनिंग का कोई रोल नहीं है, जीके और इंग्लिश का पूरा पूरा रोल है। इसी के आधार पर कट ऑफ बनेगी। दूसरा डिस्क्रिप्टिव पेपर कोई नहीं है, तो काफ़ी मायने रखेंगे। आपको पता है कि क्यों इन्होंने मैथ और मैथ और रीजनिंग को छोड़ दिया। जीके और इंग्लिश ऐसा सब्जेक्ट है जहाँ पे नंबर मैचिंग, अगर वो मैथ और रीजनिंग को अगर दो सब्जेक्ट चुनते हैं तो एक ही लड़का एक ही नंबर पे कई लड़के आ जाते हैं, लेकिन उन्होंने चुना है जीके और इंग्लिश का, क्योंकि काफ़ी फ्लक्चुएशन रहता है, इधर उधर काफ़ी होता है। बाकी नॉर्मलाइजेशन होगा। यही एक अपडेट थी। Bye bye, take care and best of luck.